नमस्कार विद्यार्थियों, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय देवली के यूट्यूब चैनल पर आपका पुनः स्वागत है। हमारे आज के पठन पाठन का विषय है रीतिकाल के सुप्रसिद्ध कवि घनानंद द्वारा रचित सुजान प्रेमक नामक काव्यांश का भाग छः। इस काव्यांश के भाग छः के अंतर्गत जो पद्यांश चुना गया है वह आपको स्क्रीन पर दृष्टिगत हो रहा होगा। आइए सर्वप्रथम इस पद्यांश का सस्वर वाचन करते हैं। आपके बोध के लिए, आपके ज्ञान के लिए, आपकी सुविधा के लिए मैं आपको बता दूं कि यह नायक का कथन है और नायक नायिका की जाते समय मुड़कर देखने की मुद्रा पर मुग्ध हो गया है और उसी मुद्रा पर उसके नेत्र, हृदय तथा प्राण नायिका के साथ हो लिए हैं। इस स्थिति का वर्णन करता हुआ कवि कह रहा है कि निस द्योस खरी उरमांझ अरी छवि रंग भरव मुरि चाहन की, तकि मोरनि जित्यों चख ढोर रहे ढरी गोहिय ढोरनि बाहन की। निस द्योस खरी उर मांझ अरी छवि रंग भरव मुरि चाहन की, तकि मोरनि त्यों चख ढोर रहे ढरी गोहिय ढोरनि वाहन की। चटि दे कटि पे बटी प्राण गए, चटि दे कटि पे बटी प्राण गए, गति सोमति मय अवगाहन की। घन आनंद जान लखी जब तैं जग लागी मोहि कराहन की। चटि दे कटि पे बटी प्राण गए, गति सोमति मय अवगाहन की। घन आनंद जान लखी जब तैं जग लागी मोहि कराहन की। ये इसका सस्वर वाचन था। आइए कुछ इसके कठिन शब्दों पर गौर कर लिया जाए। इसके कठिन शब्दों में निस्द्यौस का अर्थ है रात दिन, खरी का अर्थ है उत्तम, उर्मांझ का अर्थ है हृदय में, अरी का अर्थ है अड़ना, अटकना, छवि आया है शोभा के लिए, रंग भरी का अर्थ है प्रेमपूर्ण, भरी चाहन की, ये भरी चाहन की हो गया है लेकिन ये मुरी चाहन की है और मुरी चाहन की का अर्थ है मुड़कर देखने की, ताकि तकना अथवा देखना, मोरनी मुड़ना, त्यों यानी वैसे ही, चख चक्षु को कहा गया है, नेत्र को कहा गया है, ढोर रहे का अर्थ है ढल रहे, साथ ही रहे, ढरगो ढल गया, अनुकूल हो गया, साथ में बह गया, हिय का अर्थ है हृदय, ढोरनी का अर्थ है ढलने की भांति, बाहनी का अर्थ है बहते हुए, चट का अर्थ है चटाक अथवा शीघ्रता से, कटी का अर्थ है कमर, बढ़ी प्राण गए का अर्थ है प्राण आगे बढ़ गए, गति सौ का अर्थ है ढंग से, मुद्रा से, मति में का अर्थ है ध्यान में, अवगाहनी का अर्थ है धंसना, डूबना, लखी का अर्थ है देखी, जख, ये यहाँ पद्यांश में जग हो गया है लेकिन वो जक है, जक लागी मोहि कराहन की, तो जक का अर्थ है रट, रटना, किसी चीज को बार बार दोहराना, मोहि का अर्थ है मुझे, कराहनी का अर्थ है कराहना, आह की आवाजें निकालना। ये कठिन शब्द थे, इनके अर्थ थे। आइए अब इस पद्यांश से संबंधित प्रसंग जान लेते हैं कि कवि ग्रंथ व संदर्भ क्या है। तो कवि आप जानते ही हैं, रीतिकाल के सुप्रसिद्ध कवि घनानंद की रचना है। ग्रंथ के अर्थ पर हम काव्यांश का शीर्षक लिख सकते हैं। सुजान प्रेम नामक काव्यांश से ये उद्धृत है। संदर्भ में हम लिख सकते हैं कि नायक नायिका की जाते समय मुड़कर देखने की मुद्रा पर मुग्ध हो गया है और उस नायक के नेत्र, हृदय व प्राण नायिका के साथ ही हो लिए हैं। ये प्रसंग हो गया। आइए अब इसका अर्थ व भावार्थ कर लेते हैं। तो निस द्योस खरी उर मांझ अरी छवि रंग भरो मुरी चाहन की। नायक कह रहा है, नायक का कथन है कि जो प्रियतमा है, प्रेयसी है या नायिका है, उसकी जाते समय मुड़कर देखने की मनोहारी, दीप्तिपूर्ण एवं आनंददायक उत्तम छवि, खरी छवि रात दिन मेरे हृदय में, अंतःकरण में, मन में अड़ी हुई है, अटकी हुई है अथवा समाई हुई है। ताकि मौरनि त्यों चख ढोर रहे ढरी गोहिय ढोरनि वाहन की। जैसे ही उसने मुड़कर देखा, जैसे ही प्रेयसी ने, नायिका ने, प्रियतमा ने मुड़कर देखा, मेरे नेत्र उसके साथ लग गए और मेरा हृदय भी बहते हुए पानी की भांति बिना किसी प्रयास के स्वतः ही अपने आप ही नेत्रों के रास्ते उसकी ओर ढल गया।
चटि दय कटि पे बटि प्राण गए गति सो मति में अवगाहन की। उसी मुद्रा में जब नायिका उसी मुद्रा से शीघ्रता से कमर पर बल डालकर या कमर पर बल खाकर आगे बढ़ी तो मेरे प्राण भी उसी रूप माधुरी में, उसी मुद्रा के सौंदर्य में डूबे रहने के ध्यान में शीघ्रता से उसी ओर बढ़ गए। घन आनंद जान लखी जब तैं जक लागी मोहि कराहन की। जब से मैंने अत्यधिक आनंद देने वाली जाती हुई सुजान प्रियतमा को, प्रेयसी को, नायिका को, उस सुंदरी को देखा है, तभी से मुझे कराहने की रट लगी हुई है, अर्थात मैं उसके वियोग में आहें भर रहा हूँ। तो बहुत ही सुंदर रसयुक्त वर्णन घनानंद ने किया है और सौंदर्य इस बात का भी है, कवि की प्रतिभा इसमें भी है कि मात्र नायिका के मुड़कर देखने की मुद्रा पर उसने ये पंक्तियाँ लिखी हैं। तो आप घनानंद को पढ़ते जाएँ और ऐसा आनंद लेते जाएँ। चलिए इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं और अर्थ व भावार्थ के पश्चात इसके विशेष तथ्यों पर एक दृष्टिपात करते हैं। विशेष में हम लिख सकते हैं कि नायक की आसक्ति एवं विवशता का सुंदर वर्णन कवि द्वारा किया गया है। साथ ही तकी मोरनी तथा चट दय कटिपे बटी प्राण गए में गत्यात्मकता दर्शनीय है। मतलब अर्थात अगर आप ये पद्यांश काव्यांश पढ़ रहे हैं तो ना सिर्फ वर्णन में प्रवाह है, बल्कि भावनाएँ और जो काव्य सौंदर्य है वो भी मानो साथ साथ बह रहा है। एक प्रवाह है छंद में भी, वर्णों में भी, भावों में भी। मुहावरों का सुंदर प्रयोग किया गया है। हृदय के बीच अड़ना प्रथम पंक्ति में, ढल जाना द्वितीय पंक्ति में, जक लगना चौथी पंक्ति में, ये सब मुहावरे हैं और इनका बहुत ही सुंदर प्रयोग कवि के द्वारा किया गया है। यथास्थान प्रयोग किया गया है, स्वाभाविक प्रयोग किया गया है, रसयुक्त प्रयोग किया गया है। साथ ही इसमें अगर अलंकारों पर गौर करें तो उदाहरण अलंकार इसमें विद्यमान है।
अगर आपने पद्यांश ध्यान से सुना है तो द्वितीय पंक्ति का जो अंतिम चरण है, ढारी गौ ही ढोरनी बाहन की, इस द्वितीय चरण में उदाहरण अलंकार विद्यमान है। जान जो शब्द आया है, घन आनंद जान लखी जबते, तो इस जान शब्द में श्लेष अलंकार विद्यमान है और छेकानुप्रास व अंत्यानुप्रास के रूप में अनुप्रास अलंकार भी विद्यमान है। साथ ही इस विशेष तथ्यों में अगर आप कुछ जोड़ना चाहें तो पदमैत्री वाली टिप्पणी जोड़ सकते हैं कि खरी, अरी तथा गति, मति, इनमें पदमैत्री है, पदों में साम्य है, मित्रता है, बोलने में इसलिए प्रवाह आ जाता है, एक विशेष लय उत्पन्न हो जाती है। कभी कभार अगर आपको कुछ दूसरे कवि की से मिलती जुलती पंक्तियाँ याद हैं तो वो भी आप उद्धृत कर सकते हैं। जैसे घनानंद की इन पंक्तियों से मिलती जुलती पंक्तियाँ बिहारी ने भी लिखी हैं, तो इसे भाव साम्य के अंतर्गत आप लिख सकते हैं। आप के ज्ञान के लिए, आपके सुविधा के लिए और आपकी जानकारी के लिए मैं बिहारी की वो पंक्तियाँ उद्धृत कर रहा हूँ, आप सुन सकते हैं। डगमगा तिसी चली ठटक चितई चली निहारी, लिए जात चोरही वह गोरटी नारी। डगमगा तिसी चली ठिठक चितई चली निहारी, लिए जात चोरही वह वह गोरटी नारी। तो इससे मिलती जुलती पंक्तियाँ हैं, तो ऐसे ऐसे उदाहरण आप ध्यान रखें। और अंत में हम जो गृह कार्य देते हैं, अब उसकी बारी, पद्यांश में प्रयुक्त अलंकारों का नाम आपको लिखना है। छंद उसके शीर्ष पद्यांश के ऊपर ही लिखा हुआ था, कौन सा छंद था? सवैया छंद था। तो न सिर्फ आप छंद का नाम ध्यान रखें, अलंकारों का ध्यान भी रखें, उनका नाम याद रहना बहुत आवश्यक है परीक्षा की दृष्टि से, ज्ञान की दृष्टि से और अंकों की दृष्टि से भी। आज के लिए बस इतना ही। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।